Hi, it's me Anu and welcome to my channel which is Anu's All in One. तो गाइज़ आज का ये जो हमारा वीडियो है ना तो स्टार मेकर पे आधारित है, ना यूट्यूब पे आधारित है, ना ही किसी एप्लीकेशन के बारे में है। आज का ये जो हमारा वीडियो है गाइज़ वो मानवता के लिए है। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको एक छोटा सा संदेश देना चाहती हूँ और आशा करती हूँ कि इस संदेश को पाने के बाद अगर आपके साथ भी कभी ऐसी सिचुएशन आई तो आप भी इसको फॉलो करेंगे और और किसी का अच्छा होते हुए अपने हाथों से देख सकेंगे अगर आपने इस संदेश को आज फॉलो कर लिया। तो गाइज़ चलिए मैं ज़्यादा पहेलियाँ ना बुझाते हुए आप आज आज आपको छोटी सी बात बताती हूँ। इस वीडियो को कहीं भी स्किप मत करिएगा, पूरा देखिएगा, क्योंकि इसमें मैं जो एक एक बात बताने वाली हूँ वो पूरी सच है और मतलब सत्य घटना क्या, वो मेरे ही घर की ही घटना के उस पर आधारित है। मेरे ही घर के किसी मेंबर ने जो किया उसने बताया और वो मैं आपको उसमें वीडियो भी दिखाऊंगी। तो गाइज़ तो मैं आज अपनी बात शुरू करती हूँ। तो इसको अदर वे में मत लीजिएगा कि मैंने ये वीडियो किसी इंटेंशन से बनाया है। मेरा कोई इंटेंशन नहीं है इस वीडियो को बनाने का, सिर्फ इंटेंशन है तो सिर्फ एक कि आज मैं अपने ये जो संदेश देना चाह रही हूँ इससे मैं अगर कुछ लोगों को जागरूक कर पाई और जागरूक करने के बाद अगर कुछ अच्छा हो पाया तो वो मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी। तो अब आप मैं आपको बताती हूँ कि आखिर बात क्या है, ज़्यादा पहेलियाँ ना उलझाते हुए आपको बताती हूँ कि बात क्या है। तो गाइज़ ये बात है कि जो मेरे हस्बैंड हैं वो रोज़ वॉकिंग पे जाते हैं, जैसे सभी लोग जाते हैं सवेरे, वो भी जाते हैं। तो कल जब वो वॉकिंग पे जा रहे थे तो यहाँ से जब वॉक करते करते वो एक जगह पहुँचे तो उन्होंने देखा कि एक डॉग के मतलब बहुत सारा ब्लड गिरा हुआ था सड़क पर और बहुत ज़्यादा चोट लगी हुई थी उसके सर पे। और उन्होंने वही वो वहीं रुक गए और बहुत मतलब टेंशन में आ गए कि ये क्या मैं सुबह सुबह देख रहा हूँ और अब मैं करूँ क्या। तो उन्होंने थोड़ी दूर पे देखा तो एक मतलब दो लोग भी आपस में बात कर रहे थे, उस डॉग की तरफ देख रहे थे और सिगरेट फूक रहे थे। कुल मिलाकर उनको उससे कुछ लेना देना नहीं था कि कोई एक जीवन तड़प रहा है और उसकी मदद करने के लिए कोई आगे नहीं बढ़ रहा है। तो मेरे हस्बैंड गए तो उस डॉग को उनसे देखा नहीं गया, तो फिर उन्होंने उसको मतलब वहीं खड़े रहे। उसके बाद में बहुत सर्च करते रहे, कुछ भी इतना सुबह था, कुछ भी कन्विंस भी नहीं मिल रहा था। तो फाइनली एक ऑटो मिला, तो ऑटो वाले ऑटो वाले को रोका। उसके बाद में उस डॉग को ऑटो में बिठा ला, खुद भी बैठे, वो बेचारा अनकॉन्शियस माइंड में था, उसको तो कुछ पता भी नहीं, तो उसको बिठा ला। उसके बाद में ये लोग काफ़ी सर्च करा इन लोगों ने, मतलब डॉग का किसी भी जगह जाते थे कहीं भी ट्रीटमेंट के लिए डॉग को, तो वहाँ पे वो सारे तो काम होते थे जिनसे डॉग की पॉपुलेशन ना बढ़े, बट डॉग के ट्रीटमेंट के लिए कोई भी आगे नहीं आ पा रहा था कि इस इस हालत में हम इस डॉग का ट्रीटमेंट नहीं करेंगे।
तो वो ऑटो वाले के साथ लगभग आधा, आधे से ज़्यादा मतलब हैदराबाद बहुत घूम लिया। मैं हैदराबाद से हूँ तो हैदराबाद के जो मेरे व्यूवर्स हैं उनको पता होगा जुबली हिल्स भी कितना दूर है, वो यहाँ से मतलब मेरे घर से बहुत दूर है। वहाँ तक वो गए, कितना कन्विंस भी लगा, उसकी चिंता नहीं है किसी की, अगर जान बचाने के लिए आपका कितना भी पैसा जाता है जाने दीजिए। तो मतलब पूरे आधे मतलब पूरा घूमने के बाद में कहीं भी कुछ भी नहीं मिल रहा था और जहाँ भी मिल रहा था वहाँ पे सिर्फ वही किया जाता था कि डॉग की पॉपुलेशन ना बढ़े, वो काम किया जाता था। बाकी कह रहे थे यहाँ ट्रीटमेंट वगैरह कुछ नहीं होता। फ़िलहाल एक क्लिनिक में ये लोग ले गए उसको किसी तरह, तो उस डॉक्टर ने उसको इंजेक्शन दिया, पेन किलर दिया, ताकि उस उस कुत्ते के बेचारे के इतना पेन ना हो कि वो बर्दाश्त ना कर पाए। पेन किलर दिया तो उसको थोड़ा शांति मिली। उसके बाद में इन लोगों ने उसको मतलब ऑटो में बिठा के फिर थोड़ा बहुत सर्च करा, फाइनली कुछ नहीं मिला। तो फिर इनका, फिर इन्होंने क्या करा कि इंटरनेट पे ये बहुत ज़्यादा परेशान थे, तो इंटरनेट पे इन्होंने सर्च करा पीपल फॉर एनिमल। इन्होंने ऐसी सर्च करते करते उनको एक संस्था दिखाई दी पीपल फॉर एनिमल, जो कि आप यहाँ पे देख रहे हो। यहाँ पे आप नेट पे जाके पीपल फॉर एनिमल देखोगे तो आपको मिल जाएगा। वो और ऑल ओवर इंडिया, मतलब ऑल ओवर इंडिया में सर्विस देते हैं पीपल फॉर एनिमल, उनकी ये एंबुलेंस है। तो गाइज़ फाइनली उनको जब इन्होंने फ़ोन करा तो उन्होंने बताया कि हाँ हम लोग आ जाएंगे, हम लोग अभी कुछ दूर पर हैं, वहाँ पर एक गा, गाय है, उसके कुछ छिल गया है, तो हम लोग वहाँ पे उसका ट्रीटमेंट कर रहे हैं, बस उसको ठीक करके हम लोग आते ही हैं आपके पास। तो फ़िलहाल वो वहाँ पे रुके रहे। फिर वहाँ पे जब वो एम्बुलेंस आई है, फाइनली उस कुत्ते का भी कुछ हो रहा होगा कि जो उसको सब समय पे मिल रहा, तो वो एम्बुलेंस आई। उसके बाद में आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा, जो वीडियो में आगे आपको दिखाऊंगी, एम्बुलेंस आई और किस तरह से उन लोगों ने उस डॉग का एकदम मतलब doglovers जिन्हें नहीं कहते वो लोग वही थे, और उन्होंने उस कुत्ते को पूरा मतलब ग्लूकोज चढ़ाया और उसके पूरी पट्टी करी। तो मतलब दिल को सुकून मिलता है कि कुछ मतलब अगर कभी भी आपके भी ऐसा कुछ हो तो आप लोग भी कभी पीछे हटने के बजाय आगे बढ़िए, और कोई भी ऐसा जानवर आपको, चाहे वो बिल्ली हो, कुत्ता हो या कोई भी, कोई भी जीवन हो, तो अगर आपको कुछ ऐसे घायल अवस्था मिलता है तो आप पीपल फॉर एनिमल को कांटेक्ट कर सकते हैं। और एक बात आगे आप और मैं बताना चाहती हूँ कि वो आपको भी जान के हैरानी होगी कि वो नॉर्मल कोई डॉग नहीं था, वो जर्मन शेफर्ड ब्रीड का था, वो जर्मन शेफर्ड था, यानी कि वो किसी ना किसी का पेट था, पालतू कुत्ता था। उसको सुबह छोड़ दिया जाता होगा, मे बी वो सुबह छोड़ करके घूम घाम के घर वापस आ जाता हो, लेकिन ये लापरवाही है उसके ओनर की कि अपने पालतू कुत्ते को उसने ऐसे ही छोड़ दिया। जब वो काफ़ी देर तक नहीं आया तो जब इसका एम्बुलेंस में ट्रीटमेंट चल रहा था तो दो बच्चे आए रोते रोते और ये कहने लगे ये तो मेरा कुत्ता है। फिर उसके काफ़ी देर बाद जब उसका ट्रीटमेंट वहीं चल रहा था तो उसके ओनर आए, जो मेन ओनर, लेकिन वो वहाँ से देख के भाग गया। ओनर चुपचाप क्वाइटली वहाँ से चला गया, क्योंकि वो जानता था कि अगर पता चल गया कि ये मेरा डॉग है, अभी मेरे ऊपर पुलिस केस हो जाएगा और मैं जेल में चला जाऊँगा। क्योंकि ये होता है, क्योंकि अगर वो, उन्होंने खुद बोला था, आप वीडियो में देखेंगे वो बोल रहे हैं कि अगर वहाँ पे कैमरा लगा होता तो हम कैप्चर करके उसके ओनर को हम पकड़ा करके जेल भेज देते। तो खैर हमें जेल वेल नहीं भेजना था, हमारी सिर्फ थी कि हम मानवता के नाते, इंसानियत के नाते और एक इंसान होने के नाते अगर हम किसी की भी तकलीफ़ ना समझे, चाहे वो जानवर हो चाहे इंसान हो, तो इंसान होना कोई मतलब नहीं है। अगर आप एक अच्छे इंसान हो तो आपका यही फ़र्ज़ बनेगा कि आपको, आप किसी को भी तकलीफ़ में छोड़ के नहीं जा सकते। तो गाइज़ आज मेरे इस जो, इस video का जो इंटेंशन है वो सबसे बड़ा इंटेंशन मेरा सिर्फ ये है कि मैं आपको ये message दे पाऊँ कि अगर आपको कोई भी ऐसे सड़क में किसी भी इस, इस कंडीशन में कोई भी जानवर दिखे तो आप पीपल फॉर एनिमल को कॉल करें, सर्च करके इंटरनेट में पीपल फॉर एनिमल को कॉल करें और वहाँ से उसको बुलाएं। ये तुरंत आते हैं इनके लोग और उसको ट्रीटमेंट मिलता है। तो किसी भी ऐसे जानवर को तड़पता हुआ बिल्कुल ना छोड़ो, बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहिए। हमें इंसान की जन्म इसलिए मिला है ताकि हम दूसरे के काम आ सके, नहीं तो हमको भी कोई जानवर ही बना दिया होता। अगर इंसान का जन्म मिला है तो ज़रूर तकलीफ़ अगर आप किसी की देखो, खुद कुछ भी कर सकते हो तो उसके लिए करो। यही एक इंसानियत का सबसे बड़ा एग्जाम्पल होता है। मैं ना यहाँ पे क्रेडिट लेना चाहती हूँ कि हमने बड़ा अच्छा काम किया, मुझे कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि जो हम करते हैं वो हमारा ऊपर वाला देखता है, हमें किसी से क्रेडिट लेने की ज़रूरत नहीं होती। तो गाइज़ इस video में मैंने आपको फ़िलहाल तो पूरी कहानी बता दी है, लेकिन अब चलते हैं हम उस video की तरफ। आप छोटा सा क्लिप है क्योंकि स्टार्टिंग से कोई हमारा ये इंटेंशन नहीं था कि हम उसका video बनाएं, क्योंकि वो बोल रहे थे कि मैं नहीं देख सकता कि कोई तड़प रहा है और मैं उसका video बना रहा हूँ कि देखो इसके ये हो रहा है वो हो रहा है वो नहीं। जब उसका ट्रीटमेंट होने लगा तो सिर्फ उनके दिमाग में ये आया कि मेरा एक यूट्यूब चैनल है, जिस तरह से आज मैंने इसकी हेल्प करी है, बहुत से लोगों को पता नहीं होता, घबरा जाते हैं आखिर मैं कर क्या सकता हूँ इस कुत्ते के लिए। तो उन्होंने कहा कि तुम अपने चैनल में ये लोगों को जो भी तुम्हारे सब्सक्राइबर्स हैं जो भी हैं तुम उनको ये आ, मतलब बोल सकती हो, इसलिए मैंने ये बनाया है कि ये पीपल फॉर एनिमल का बता सकती हो और ताकि कोई भी ऐसी सिचुएशन में आए तो वो उसकी हेल्प करे। तो ये video बनाने का मेरा सिर्फ ये इंटेंशन था और कोई इंटेंशन नहीं था, इसे कोई अदर वे में ना ले। और बस आपसे यही प्रार्थना है कि आपको कभी कोई ऐसा जानवर, कोई भी ऐसा पीड़ित जानवर दिखे जिसके चोटों आपको समझ में ना आ रहा हो तो आप इस संस्था पे कॉल करके आप उसकी मदद कर सकते हैं। वो बचे ना बचे वो तो ऊपर वाले की होती है, लेकिन आप अपनी तरफ से जितना कर पाएँ एक इंसान होने के नाते ज़रूर करिए। और अब चलते हैं इस video की तरफ, आप खुद देखिए इस video में क्या हो रहा है। और मैं अपना video यहीं एंड करती हूँ, लेंदी भी हो गया है, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन मुझे ज़रूरी लगी इसलिए मैंने अपने इस video इस इस वाले चैनल पे डाली। नहीं तो मैं कोई भी व्लॉग, मेरा व्लॉग चैनल भी है, मैं अगर कुछ भी अपना कुछ भी लाइफ स्टाइल डालती हूँ तो मैं उस चैनल पे डालती हूँ। लेकिन ये क्योंकि मैंने अभी वो स्टार्ट करा है तो उस पर ज़्यादा सब्सक्राइबर्स भी नहीं है, अभी धीरे धीरे ग्रो हो रहे हैं। बट ये जो चैनल है मेरा, इसमें मेरे साथ आप लोग हो और आप लोग मेरे एक अच्छे यूट्यूब फैमिली मेम्बर्स हो। तो मैं चाहती हूँ कि एक अच्छे यूट्यूब फैमिली मेम्बर्स होने का मेरा भी फ़र्ज़ है कि अगर आप कुछ ऐसा है, मुझे कुछ अच्छी चीज़ पता लगी तो मैं आपको बताऊँ। तो मैंने आज आपको बता दी। होप सो कि ये जानकारी आप लोगों के लिए यूज़फुल होगी, भले ये स्टार मेकर की ना हो, यूट्यूब की ना हो, किसी भी एप्लीकेशन की ना हो, लेकिन ये मानवता की जानकारी है और बहुत ही यूज़फुल है कि आपके, आप अपने थोड़े से एफर्ट से किसी की जान बचा सकते हैं। अब वो एक हफ़्ते डॉग जो है वो हॉस्पिटल में रहेगा और उसका ट्रीटमेंट किया जाएगा और हम लोग को समय समय पर बताया जाएगा कि उसका क्या हाल चल रहा है। फिर उसको देखा जाएगा कि उसका क्या करना है। वो लोग कह रहे थे अगर इसका ओनर नहीं एक्सेप्ट करता है तो उसको हम ही लोग रख लेंगे। तो आगे का अपडेट मैं आपको देती रहूँगी क्या हुआ है, बताती रहूँगी अपने किसी भी वीडियो में। आप लोग पूछेंगे तो मैं अपने कम्युनिटी टैब में डाल दूँगी। बट मेरा वीडियो यही समाप्त करती हूँ और आप ये वीडियो देखिए कि डॉग का कैसे ट्रीटमेंट हो रहा है, क्या हो रहा है। और पीपल फॉर एनिमल को आप कभी भी कॉल कर सकते हैं अगर आप कोई भी ऐसा जानवर इस स्थिति में पाएँ तो। तो thank you so much guys, hope so कि आपने मेरा वीडियो पूरा देखा होगा और समझ में भी आया होगा आपको मेरा इंटेंशन और फीलिंग समझ में आई होगी मैंने क्यों किया है ये, क्यों वीडियो बनाया है इस चैनल पे, इस तरह का वीडियो क्यों बनाया है, तो आप रूबरू हो गए होंगे इस बात से। तो thank you so much guys for a lovely support और आप लोग मुझे सपोर्ट करते हैं, मुझे बहुत खुशी होती है। तो चलिए अब चलते हैं, ये वीडियो देखते हैं और मैं अपना वीडियो ही एंड करती हूँ। बाय, टेक केयर। बट अभी ये जो वीडियो आने वाला है इसमें ऐड किया है मैंने वाला वीडियो, ये वीडियो देखिए उस डॉग के बारे में है, बट मैं अपना यहीं पे इस मतलब बोलना बंद करती हूँ। Bye, take care.
So hello friends, आज मॉर्निंग में एक मॉर्निंग वॉक करते समय एक डॉग मिला रास्ते में, जिसका हालत बहुत ख़राब था क्योंकि किसी ने एक्सीडेंट उस पर आई मीन वो हिट करके गाड़ी से उसको भाग गया वो, और ये बहुत ही सीरियस कंडीशन में था। और इसके बाद हमने जो है पीएफआई जो है हमारी पीएफए जो पीपल फॉर एनिमल्स, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसको हमने अप्रोच किया क्योंकि हमने लोकल में काफ़ी सर्च किया यहाँ पे हमारे एरिया में। हमने क्लिनिक भी गए थे, वहाँ पर कुछ इमरजेंसी शॉट्स इंजेक्शंस दिए गए थे उसको, बट वो, वो आई थिंक नहीं थे पूरे कि वो क्योर हो सके। तो हमने पीपल फॉर एनिमल्स इसको कॉल किया एंबुलेंस को, और ये अपना कीमती समय निकाल के आए हैं यहाँ पे और इसका बहुत ही अच्छे से ट्रीटमेंट कर रहे हैं। मतलब ये इन्होंने इसको सिलाइन भी चढ़ाया हुआ है और इन्होंने बीटाडीन डाल के इसको पैचिंग कर रहे हैं। इसके बाद इसको ये लेके जाएंगे डॉग को और वहाँ पर इसका परमानेंट बढ़िया से अच्छा से ट्रीटमेंट करेंगे और फिर जब ठीक हो जाएगा तो इसको इसी एरिया में लाके छोड़ देंगे, क्योंकि ये लोग जहाँ रहते हैं वहीं पे इनका अच्छा रहता है। तो, तो really thank you to People for Animals organization with they are providing such services. ये बहुत ही अच्छी बात है। हमको इस तरह के ऑर्गेनाइजेशंस को और फंडिंग भी देनी चाहिए और सपोर्ट करना चाहिए जो इस तरह की सर्विसेज में इन्वॉल्व रहते हैं। ये बहुत अच्छी बात है।
हम्म।
दुरुस्त है ये दुरुस्त बेटा।
ट्रीटमेंट चल रहा है अभी भी। काफ़ी ब्लड लॉस भी हुआ है इसको। हम्म।
सही कुत्ता है।
हम्म। ये जर्मन शेफर्ड ब्रीड का है है ना?
అన్నకి పొలానికి ఇచ్చామా
तो काफ़ी अच्छा जो है चल रहा है इसका।
रोड के ऊपर कैमरा वैमरा कुछ भी नहीं है।
नहीं नहीं, ये रोड के ऊपर नहीं है जहाँ पे हुआ। अगर थोड़ा हाँ।
कैमरा है तो हम लोग कंप्लेंट दे सकते हैं।
हाँ करेक्ट करेक्ट करेक्ट। नहीं नहीं, इस पे नहीं है भैया। और वहाँ पे कुछ लोग खड़े थे, मैं उनसे पूछा भी कि कैसे वो लोग बोले, नहीं नहीं, हमको नहीं मालूम है।
गाड़ी नंबर है तो भी हमारे सार रहते इंस्पेक्टर, उनसे उन्होंने कंप्लेंट करते कैसा से।
हाँ <clears throat> करेक्ट। हाँ हाँ हाँ।
కుక్క చనిపోయినది.
हम्म। नहीं नहीं, वो फिर कोई बोला नहीं वहाँ पे, और जो खड़े थे वो लोग भी चले गए फिर, है ना? तो काफी बुरी हालत है, लेकिन अब ये दिल को सुकून मिल रहा है कि ये now is in right hands और इसको अच्छा कम से कम ट्रीटमेंट मिल जाएगा, है ना? और ये ठीक हो जाएगा, ये तो कंफर्म है। ये हमारे सर लोग आए हुए हैं, बहुत अच्छी बात है और रियली थैंकफुल टू देम। फिर से बता देता हूँ आपको, जो ऑर्गेनाइजेशन है ये पीपल फॉर एनिमल्स ऑर्गेनाइजेशन है, जो इस तरह की सर्विसेज देती है एनिमल्स को। कोई भी इमरजेंसी सर्विसेज हो, इस तरह की एक्सीडेंट है, आपके जो स्ट्रीट डॉग्स होते हैं, स्ट्रीट एनिमल्स, तो वो अगर आप इनसे कांटेक्ट करेंगे तो they will provide you the ambulance and they will also take care, they will take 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 to the the animal to their hospital, the facilitation centre, और वहाँ पर अच्छे से ट्रीटमेंट करते हैं उनको। So it's a lot of applause and thumbs up to people for animals. ये ठीक हो जाए, बस यही चाहते हैं सब लोग। कुछ और ये हमारे भैया एक मिल गए थे हमको, लेके गए थे हमको साथ में। हम लोग थोड़ा देर एक्चुअली घूमे थे जब तक ये एम्बुलेंस नहीं आई थी। हमने सोचा कि चलो नियर बाई कहीं पे चलेंगे, तो नियर बाई जाकर हमने वहाँ पर इसको इंजेक्शन्स वगैरह दिलवाए थे, पेन किलर, एंटीबायोटिक्स कुछ दिए दिले थे इसको, जो फर्स्ट एड था वो दिया गया था एक्चुअली। हाँ, okay okay, thank you, we appreciate this kind of organizations. Thank you people for animals, thank you very much. Okay, thank you, bye bye.